ये वीडियो हमारी सेकंड क्लास है हमारी guest posting business course के हवाले से। इस कोर्स के अंदर मेरा टारगेट है आप, और मैं आपको सिखाना चाहता हूँ कि guest posting का बिज़नेस किस तरीके से करते हैं एग्जैक्टली, उसके पीछे की साइंसेस मैं आपको करके दिखाना चाहता हूँ। और आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि वेंडर websites, वो websites जो कि guest post ऑफर कर रही होती हैं, उनको एग्जैक्टली आपने ढूंढना किस तरीके से है, कौन से टूल्स रिक्वायर्ड होंगे और उनकी शीट कैसे बनानी है, उनको आउटरीच कैसे करना है, उनसे कैसे कांटेक्ट करना है, उनसे कैसे निगोशिएट करना है, और वो टिप्स जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प आउट कर सकती हैं इस प्रोसेस के अंदर, इस वीडियो के मैं एंड में शेयर करूँगा। तो मेक श्योर कि आप स्टार्ट से लेकर एंड तक कंप्लीट वीडियो देखें और मैक्सिमम वैल्यू उठाएं इस वीडियो में से। जो लोग मुझे नहीं जानते, मेरा नाम Shah Wajahat है। मैं पूरे साल niche websites बिल्ड कर रहा होता हूँ। पिछले साल मैंने अपना एक ब्लॉग थ्री मिलियन का फ्लिप किया है और उसके बाद भी अभी भी मेरी कुछ केस स्टडी websites से रिलेटेड वीडियोस इस चैनल के ऊपर जा रही हैं, तो आप उनको फॉलो कर सकते हैं। मैं काफ़ी टेक्निकल वीडियोस बनाता हूँ जो कि स्किल सेट ओरिएंटेड होती हैं, क्योंकि मैं पर्सनली एक डिजिटल मार्केटर हूँ और ये प्रोजेक्ट्स मैं अपने पैशन को फॉलो करते हुए बिल्ड कर रहा होता हूँ और उसी से रिलेटेड कंटेंट बनाता हूँ। तो मेक श्योर कि यू सब्सक्राइब दिस चैनल ताकि इस कोर्स से रिलेटेड और इस किस्म की और रेलिवेंट वीडियोस आपको वक्त पे मिलती रहें और आप एक स्किलफुल बंदे बन के उठें। चलो मेरी स्क्रीन पे चलते हैं और स्टार्ट करते हैं। हम अपनी गूगल की स्क्रीन पे आ गए हैं। अब जैसे मैं कर रहा हूँ आपने बिल्कुल इसी तरीके से फॉलो करना है। सबसे पहले सर्च में आने के बाद आपने दो कॉलम्स एंटर करना है। अच्छा, इनका मतलब ये है कि इसके अंदर अब आप जो भी लिखेंगे ना गूगल सर्च के अंदर देखें वो एग्जैक्ट वर्ड्स को फेच करेगा कि इस किस्म के वर्ड्स जहाँ पे भी अवेलेबल हैं उन websites को ढूंढ के निकालेगा। अब यहाँ पे हम लिख देते हैं राइट फॉर अस, ठीक है। अब इसके अंदर यहाँ पे एक plus fashion plus technology plus health, ये बेसिकली दिखा रहा है कि लोग किस तरीके से ऑलरेडी सर्च कर रहे होते हैं। गूगल ने अपना काम करके सजेशंस ऑलरेडी देना शुरू कर दिए हैं। अब जैसे अमूमन मैं टेक्नोलॉजी के अंदर काम कर रहा होता हूँ तो मैं प्लस टेक्नोलॉजी पे एंटर कर देता हूँ। तो अब देखें यहाँ पे नीचे बहुत सारी ऐसी websites आ चुकी हैं, ऐसे ब्लॉग्स आ चुके हैं जो कि आपको अलाउ करेंगे guest post के लिए। अब हमें इसको वन बाय वन ओपन करके इसमें से शॉर्टलिस्ट करना है। जैसे द नेक्स्ट टेक, इसको देख लेता हूँ। अब इसके अंदर मुझे देखना है कि ये क्या कह रहे हैं, क्या बता रहे हैं। Who should be, uh, who should post at uh, the next tech. अब इसमें से मुझे देख लेना है वेदर और नॉट कि मैं इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर आ सकता हूँ कि नहीं, ठीक है। ये सारी चीज़ें देखनी है, सही है। I want to write for you guys, let's see मैं इनसे कांटेक्ट कहाँ पे कर सकता हूँ। यहाँ पे वेदर और नॉट इन्होंने कांटेक्ट दिया हुआ है कि नहीं। ओके, एज सीन ऑन। अच्छा, आगे चल के मैं ये भी बताऊंगा कि ये जो आ रहा होता है ना एज सीन और, और बड़ी बड़ी websites का रेफरेंस दिया जा रहा होता है, ये कैसे करते हैं, इसका, इसके हवाले से भी आगे हम इसी कोर्स के अंदर सीखेंगे।
Pitch your idea, pitch your idea पे क्लिक करते हैं। पिच योर आइडिया पे क्लिक करने के बाद इसने बेसिकली आउटलुक मुझे खोल के दिखा दिया, यानी आउटलुक के अंदर इसकी इनकी ईमेल होगी। अब ये रही, ये यहाँ पे आप कॉपी लिंक ईमेल एड्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपकी ये ईमेल सेव हो चुकी है। ये यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, ये आ गई, ठीक है। अब करना क्या है कि इस तरीके से अब देखो बहुत सारी websites होंगी, इसको भी मैं खोल के दिखा देता हूँ। दो websites मैं आपको और गो थ्रू करा देता हूँ, तो अगर आपको अच्छे से आइडिया हो जाए फिर मैं आपको बताता हूँ इस सब डेटा का करना क्या है। सबको मैं ऑर्गेनाइज़ करना सिखाऊंगा, सब प्रैक्टिकली अच्छा काम होना चाहिए। अच्छा जी, ये ब्लॉग मैंने खोला है, यहाँ पे submit guest post, submit guest post के पेज पे आ गए। तो ये बोल रहे हैं कि भाई हम guest post के लिए ये चीज़ें करते हैं। यहाँ पे भी देखें इनकी ईमेल आ गई है। अच्छा, ये तो आ गई आपके पास बहुत सारी websites जो कि आपको guest post अलाउ कर रही हैं, but what I would suggest is कि ये जितनी भी websites आई हैं ना, इनको एच रेफ में डाल के एक एक दफ़ा चेक ज़रूर कर लेना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप या तो एच रेफ की सब्सक्रिप्शन हो तो बहुत अच्छा है, वरना मैं आपको फ्री टूल भी बता देता हूँ। फ्री टूल में यहाँ आना है, आपने लिखना है स्पैम स्कोर चेकर, ठीक है। स्पैम स्कोर चेकर पे आना है, हमने इस वेबसाइट को लेना है, इस वेबसाइट के मेन यूआरएल को यहाँ से हमने कॉपी कर लेना है, यहाँ पे कर देना है paste, I am not a robot, check. अब इस यहाँ पे एक वक्त में आप दस दस websites भी डाल के एक वक्त में चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने देख लिया, अच्छा भाई स्पैम स्कोर इसका वन है, डी ए पी ए भी अच्छी है, yes it is good to go. अगर मैं कैंपेन चला रहा हूँ तो मैं इसको अपने उसमें ले सकता हूँ, ठीक है। यहाँ से तो हमें हमारे पास ये आ रही हैं websites. अब ये मैंने तुम्हें बता दिया है कि भले कोई भी कैटेगरी हो तुम्हारी, यहाँ पे कैटेगरी चेंज कर लेना। जैसे अभी राइट फॉर अस में यहाँ पे लगाओ आप अपने कॉलन, और टेक्नोलॉजी की जगह आप सिंपली यहाँ पे कर दो हेल्थ, या जिसके अंदर भी तुम काम कर रहे हो, फैशन के अंदर काम कर रहे हो, वेट लॉस के अंदर काम कर रहे हो, whatever niche you are working in. यहाँ पे आओगे, यहाँ पे आपको पा, आपके पास मल्टीपल पेजेस आ जाएंगे। इसमें से रिव्यू मैनुअली करके अब आपको अपनी एक डेटाबेस, एक एक्सेल शीट मेंटेन करनी है। वो काम मैं आपको सिखा देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे मैंने एक सिंपली गूगल शीट खोल ली है, ये आपका एसेट बनने वाला है, ठीक है। तो ये वाले, इस वाले पार्ट को ज़्यादा ध्यान से समझने की कोशिश करना। यहाँ पे मैं अपने पास नेम शीट का अपने रेफरेंस के लिए रख लेता हूँ guest posting डेटाबेस, ठीक है। अब यहाँ पे मैं मेंशन करूँगा U R L, D A S S, S S means spam score. चलो मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ spam score, editorial email, status, ठीक है, ये यहाँ पे हमने मेंशन करना है, और प्राइस, ये चीज़ें हमें यहाँ पे मेंशन कर देनी है। अब इनको मैं थोड़ा सा कर देता हूँ ऑर्गेनाइज। ये सारी चीज़ें जो मैं कर रहा हूँ ये बहुत आसान है, ये तुम साथ साथ फॉलो अलोंग कर सकते हो।
अच्छा ये करने के बाद अब थोड़ा सा हमारी ये चीज़ें प्रोफेशनल दिखने लग गई हैं। अब जो मैंने ईमेल निकाली थी वो मैं यहाँ पे मेंशन भी कर देता हूँ। जैसे ये वाली वेबसाइट हमने उठाई थी, डेवलपर गैंग। अच्छा, इन्होंने यहाँ पे अपनी ईमेल नहीं दी हुई, इन्होंने बॉक्स दिया हुआ है, तो चलो मैं एक ऐसी वेबसाइट देख लेता हूँ जिसके ऊपर। अच्छा जी, यहाँ पे आ गया हूँ मैं एक और वेबसाइट पे। अच्छा ये देखो, इस वेबसाइट के ऊपर एड्स लगे हुए हैं, यानी ये वेबसाइट एड्स के थ्रू कमाती है। ये वेबसाइट आइडियल केस सिनेरियो है। अच्छा ये मांग क्या रहे हैं कि भाई thousand, to fifteen hundred words का एक पोस्ट होना चाहिए, वेल एंड गुड। जो जिन वेबसाइट पे भी एड्स लगे हुए हैं ना, उन वेबसाइट्स के साथ काम करना आपके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल है। अच्छा जी, इंक्वायरी सही है, इंक्वायरी पे क्लिक करेंगे तो ये भी आउटलुक पे लेके जाना है, यानी यहाँ पे मैं सिंपली कॉपी ईमेल कर लूँगा। यहाँ पे मैं कर लेता हूँ एडिटोरियल ईमेल कॉपी। यहाँ से मैं इनकी वेबसाइट का लिंक निकाल लूँगा। लिंक, लिंक निकाल के भी मैं अपने पास यहाँ पे यूआरएल मेंशन कर देता हूँ। इसके बाद डोमेन authority के लिए अगेन मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, check domain authority, let's see. अब यहाँ पे आ गया, इसकी डोमेन authority है 60, पेज authority है 46 और स्पैम स्कोर है 1%। तो मैं यहाँ पे सिंपली मेंशन कर दूंगा भाई, अ, 60 इसका डोमेन authority है और स्पैम स्कोर है 1%। एडिटोरियल ईमेल यहाँ पे मेंशन कर दिया है मैंने। प्राइस के अंदर मैं जब इनसे नेगोशिएट करूँगा ऑब्वियसली तभी मुझे पता चलेगा। अब मैं स्टेटस के अंदर तुम्हें बता देता हूँ तुमने करना क्या है। यहाँ पे आना है डेटा में, डेटा में आने के बाद तुमने करना है डेटा वैलिडेशन। अच्छा जी, डेटा वैलिडेशन के अंदर आके मैंने कर दिया है, ठीक है। मुझे ड्रॉप डाउन चाहिए, ऑप्शन वन होगा मेरा, अ, फर्स्ट ईमेल। मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ अपने रेफरेंस के लिए कि भाई फर्स्ट ईमेल इसको जा चुकी है, नहीं गई है, what ever it is, ठीक है। उसके बाद सेकंड आएगा नेगो, नेगोशिएट करना है इससे या नहीं, रिजेक्शन, ठीक है। उसके बाद एक और डाल देना है यहाँ पे नो रिस्पॉन्स। आपने भी इसी तरीके से डेटा वैलिडेशन लगा देनी है, ठीक है। और ये मैं ज़रा सा इसको कलर कोड कर देता हूँ, ये सब जिससे ना काफ़ी प्रोफेशनल लिखने लग जाएगा। और उसके अलावा एक मैं कर देता हूँ डील और, ठीक है। अब मैं इसको जैसे ही डन करूँगा, अब देखिए यहाँ पे ये ड्रॉप डाउन मेन्यू आ गया। अब इस तरीके से तुम लगा सकते हो कि भाई मैं फर्स्ट मैंने इसको ईमेल कर दी है, ठीक है। अब इसी को यहाँ से मैं नीचे ड्रॉप डाउन को मैं आगे ले जाऊँगा, देखो ये सबके लिए आ जाएगा। अगर किसी के साथ तुम्हारी डील हो गई है तो तुम बता दो, अगर तुम्हारी किसी के साथ डील हो गई है तो तुम बता दो, यहाँ पे प्राइस मेंशन कर दो तुम्हारी प्राइस क्या नेगोशिएट हुई है, ठीक है। अगर टेन डॉलर प्राइस नेगोशिएट हुई है तो यहाँ तक हमने इसको एक को कर लिया। इस तरीके से तुमने पूरी शीट अपने पास मेंटेन कर लेनी है और यहाँ पे मेंशन कर देनी है कैटेगरी। जैसे अभी मैं टेक्नोलॉजी की देख रहा था तो मैं यहाँ पे टेक्नोलॉजी बना लूँगा, ठीक है। ये मेरी टेक्नोलॉजी की शीट रेडी हो गई। अब सिंपली यहाँ से मैं इसको अगर डुप्लीकेट कर दूंगा तो ये मेरा सारा डेटा दूसरी शीट के अंदर कॉपी हो गया। यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ हेल्थ, ये हो गया हेल्थ, और यहाँ से मैंने इन सबको कर देना है डिलीट। सी, अब ये मेरी हेल्थ की कैटेगरी बन गई। इस तरीके से आपने मेरे भाई अपने पास एक डेटाबेस बना लेनी है, सही है। अब देखो यहाँ तक तो ये हो गया कि तुम एक्सेल शीट के अंदर इस डेटा को लाओगे कैसे, डेटा को चेक कैसे करोगे, हर चीज़ यहाँ तक हमें समझ में आ गई। अब इनको कांटेक्ट कैसे करना है इसका भी मैं तरीका बता देता हूँ। सिंपली तुमने मेरे भाई क्या करना है, तुमने चैट जीपीटी का सहारा लेना है और सब हो जाएगा, सही है। तुमने जाना है चैट जीपीटी पे, ठीक है। यहाँ पे बताओ आओ I want to outreach to blog, और ब्लॉग का नेम यहाँ पे, अब जैसे यहाँ पे मैं देख लेता हूँ ब्लॉग का नाम क्या है, Prime Healers, to blog editor of Prime Healers and pitch, pitch him for a guest post up to 1500 words writ-, uh, written by an expert for exchange of one do follow link. यहाँ पे मैं और बता देता हूँ कि भाई आगे अंदर मुझे ईमेल में बात क्या करनी है। Talk about the value the article will create for their readers and how, how can it benefit them. We will follow best SEO practices while writing it. अब देखो भाई चैट जीपीटी यहाँ पे कंप्लीट ईमेल आपको क्रिएट करके दे देगा। आपने सिंपली क्या करना है, इसके अंदर से डिटेल्स अपने हिसाब से एडिट कर लेनी है। अच्छा, कुछ लोग ऐसे होंगे जो हो सकता है फ्री में भी तुमसे ना मान जाए। इसके अंदर तुम चाहो तो एक पॉइंट ऐड कर सकते हो, if there is a specific pricing for guest post on your platform please mention that, ठीक है। उसके साथ ये ईमेल इसमें से तुम पार्ट्स उठा सकते हो। अब ये बिल्कुल एक तुम्हारी प्रोफेशनल फर्स्ट आउटरीच हो गई है। इसके ऊपर सोने पे सुहागा मैं तुम्हें एक टिप और रिकमेंड करूँगा कि तुम उसको ईमेल के अंदर ही फाइव आर्टिकल सजेस्ट कर दो कि मैं तुम्हारे लिए क्या लिख सकता हूँ। यहाँ पे लिखो suggest five, uh, guest post ideas for this brand With a link to our product that is a pocket sized massager. अब जैसे अगर मैं पॉकेट साइज मसाजर का मेरा brand है तो इस हवाले से भाई ये खुद सजेस्ट कर देगा, ये काम भी तुम्हारे लिए चैट जीपीटी कर देगा। ये करने के बाद तुमने सिंपली जीमेल पे जाना है, इस सबको यहाँ से कॉपी पेस्ट करना है और उसको ईमेल लिख देनी है। अब अगर तुम उसको टॉपिक भी सजेस्ट करोगे ना तो खासा हद तक जो नए editors होंगे ना वो फिर भी ज़्यादा इंटरेस्ट शो करेंगे, और हो सकता है तुम्हें फ्री ऑफ कॉस्ट भी यहाँ पे मेंशन कर दें। तुमने छुटते ही साथ उससे पैसे की बात नहीं कर लेनी है। मोस्टली जिनको प्राइस चाहिए होगी, जो तुमसे फ़ीस कलेक्ट करना चाहेंगे, वो तुम्हें मेंशन कर देंगे कि भाई हे फ्री में हम ऑफर नहीं करना है, and this is the cost for one single link. लेकिन कुछ टाइम्स ऐसा होता है कि जब ब्लॉगर्स के पास कंटेंट कम होता है तो वो guest post वैसे भी एक्सेप्ट कर लेते हैं, अगर उनको लगता है कि यार this content is more niche relevant और सिर्फ एक लिंक से उनका कुछ जा नहीं रहा है, तो ये चीज़ें मेंशन कर लेते हैं। तो this is how you search for potential blogs. पहले आपने, मैंने आपको सिखाया आपने ढूंढना किस तरीके से है, फिर उस डेटा को गूगल शीट के अंदर किस तरीके से ऑर्गेनाइज करना है, then chat GPT का सहारा लेके हमें पिच कैसे क्रिएट करनी है और उनको ईमेल कैसे करनी है। यहाँ तक आज की वीडियो में हम यहाँ तक सीख चुके हैं। तो भाई उम्मीद करता हूँ इससे तुम्हें पूरा प्रोसेस तो सीखना, अ, सीखने को मिल गया होगा। अब कुछ पॉइंटर्स मैं तुम्हें दे देता हूँ जो तुम्हें और भी आगे हेल्प करेंगे। जैसे ही तुम्हें रिस्पांस मिल जाए पहली ईमेल का, और लोग या तो तुमसे यही कहेंगे कि वो बताएंगे कि ये वाला टॉपिक उन्होंने चूज़ कर लिया है या ये वाला टॉपिक नहीं चूज़ करा है, कोई और वो अपना टॉपिक सजेस्ट कर देंगे, इस पे बात करेंगे। या तो दूसरे सिनेरियो में ऐसा होगा कि वो अपनी प्राइसिंग पॉइंट तुम्हारे सामने मेंशन कर देंगे कि वो इतने डॉलर्स लेते हैं। कोशिश करना हर केस के अंदर तुम उनसे नेगोशिएट करो, लेकिन ऐसा भी नेगोशिएट नहीं करना कि तुम्हारी डील बिल्कुल ही लूज़ हो जाए। अब जैसे अगर कोई हंड्रेड डॉलर्स मांग रहा है, उसकी डोमेन authority तुमने चेक किया है यार अभी प्रोसेस के अंदर कि बहुत अच्छी है, उसके ऊपर ऑर्गेनिक traffic भी आ रहा है। इस सिनेरियो में अगर तुम बोलोगे भाई पाँच डॉलर ले लो, तो तुम्हारी डील नहीं होगी, उल्टा वो तुम्हें स्पैम में डाल देगा या दोबारा कभी तुमसे बात करने की कोशिश नहीं करेगा। ऐसे नेगोशिएट करो कि अगर किसी की जैसे हंड्रेड डॉलर्स कोई मांग रहा है और तुम्हें पता है कि यार it's it's worth it, तो उससे तुम नेगोशिएट कर सकते हो इनिशियली कि भाई आप फिफ्टी डॉलर्स ले लेना इनिशियल कुछ पोस्ट के लिए, और हम आपके साथ कंटिन्यूस बिजनेस करना चाहते हैं, हमारी link building एजेंसी है और इस तरीके से हम आपको और बिजनेस प्रोवाइड करेंगे या एक साथ दो से तीन ऑर्डर्स प्रोवाइड करेंगे। इस तरीके से तुम नेगोशिएट करके उससे पहले एक प्राइसिंग ले लोगे। जब प्राइसिंग आ जाएगी उसके बाद तुम अपने क्लाइंट्स को ऑफर करोगे कि तुम्हारे पास कौन सी वेबसाइट अवेलेबल है। अब तुम बाद में जब मैं तुम्हें अगली वीडियो में सिखाऊंगा कि क्लाइंट्स को रीच कैसे करना है, तो अपने क्लाइंट को तुम बता देना कि ये टॉप टियर जो बेहतरीन किस्म की वेबसाइट हैगी ना, इसके ऊपर guest post मैं आपको ला के दे सकता हूँ, मेरी डील हुई हुई है, बताइए क्या करना है। तो इस तरीके से भी तुम लेके चल सकते हो। और दूसरा ये कि भाई जो websites तुम्हें पता है डोमेन authority कम है, लेकिन अब तुम ये देखो वो websites जो कि कंटिन्यूसली काम कर रही हैं, जैसे अब तुमने देख लिया एक ब्लॉग है जो कि छः से आठ महीने, नौ महीने या डेढ़ साल पुराना है, लेकिन वो कंटिन्यूसली ब्लॉग पोस्ट डाल रहा है, उसके ऊपर गूगल एडसेंस है या इजोइक है, यानी वो एड से मोनेटाइज है। ये ऐसा प्रोजेक्ट है जिसके ऊपर बंदा कंटिन्यूसली काम करेगा, तो उनके साथ भी तुम अच्छी डील्स बना सकते हो। ये देख के रखना कि उस प्रोजेक्ट की फ्यूचर वैल्यू क्या होगी। जैसे हो सकता है कि तुमने किसी ब्लॉग के साथ आज डील की और दो साल बाद उसकी authority, जब तुमने डील की थी और उसको पैसे दिए दिए थे तो उसकी डोमेन authority टेन स्कोर पे थी, लेकिन दो साल बाद वो नाइन्टी पे शूट करके पहुंच गई क्योंकि वो कंटिन्यूसली काम कर रहा था और side by side guest posting को चला रहा था। तो अक्सर औकात ये भी फ़ायदा हो जाता है कि जो इमर्जिंग websites होती हैं ना, जो कि कम पैसों पे भी काम करने को तैयार होती हैं, उनके अंदर हमें फ्यूचर पोटेंशियल देखना होता है कि आगे जाके भी वो वेबसाइट कहाँ तक परफॉर्म कर सकती है। ये चीज़ें हमें कब देखनी होंगी? या तो तब जब हम किसी लॉन्ग टर्म क्लाइंट के साथ काम कर रहे हैं तो इन चीज़ों का भी हम ध्यान रखेंगे, और या हम अपने ख़ुद के ब्लॉग के लिए link building कर रहे हैं तो भी हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना होगा। इससे हमारा ख़ुद का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। देखो यार, ये छोटी सी टेक्निकल एस्पेक्ट्स ऐसी हैं कि, कि इनका अगर तुम ध्यान रखोगे ना तो भाई एक ट्रेंड आदमी के काम करने में और एक आ, बिल्कुल ही hit and trial untrained आदमी के काम करने में फ़र्क लाजमी होना चाहिए। जब तुम प्रॉपरली चीज़ें ऑनलाइन सीख ही रहे हो तो why not spend some time and do it the proper way, ताकि तुम मैक्सिमम उस काम से वैल्यू उठा सको। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर तुमने अब इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस सीरीज़ को न सिर्फ मैं कंटिन्यू करने वाला हूँ बल्कि इससे रिलेटेड भी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस इस चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल हैं। तो make sure you don't miss that out. अपना बहुत ख्याल रखो, खुदा हाफिज़।